छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, मुझे पूरा विश्वास है आप में से बहुत सारे लोगों ने bitcoin का नाम ज़रूर सुना होगा और आपके मन में एक उत्सुकता होगी कि ये bitcoin क्या है, ये bitcoin की ट्रेडिंग कैसे की जा सकती है, bitcoin से सेल परचेज कैसे की जा सकती है, bitcoin से प्रॉफिट कैसे कमाया जा सकता है, bitcoin की माइनिंग क्या है और किस तरह से इसमें निवेश किया जा सकता है। तो सारी बातों को समझने के लिए सबसे पहले हमें currency के बारे में समझना होगा कि बेसिकली ये currency क्या होती है। सामान्यतः किसी भी देश में विनिमय का जो माध्यम होता है, exchange का जो माध्यम होता है, वो currency के माध्यम से होता है। मतलब हर देश की अपनी एक currency होती है जिसमें किसी भी चीज़ को सेल परचेज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे रुपया, डॉलर, यूरो, सोम, दिरहम और बहुत सारी currency. फ्रेंड्स, हर देश की एक currency होती है और आप उस देश में केवल वहीं की currency का इस्तेमाल कर सकते हैं। विनिमय के माध्यम के लिए हम currency का प्रयोग करते हैं, जबकि बहुत समय पहले जब currency की बात चलती थी तो उस समय विनिमय का माध्यम currency नहीं, बार्टर सिस्टम हुआ करता था। ये बार्टर सिस्टम है क्या? Barter means exchange without money, बिना किसी पैसे के लेन देन के चीज़ों को आपस में बदलना या खरीदना। उदाहरण के लिए अनाज देकर कपड़ा खरीदना, ये वो माध्यम थे जहां पर हमें ये निर्णय करना पड़ता था कि कौन सी वस्तु आपको खरीदनी है और कौन सा ऐसा दूसरा व्यक्ति है जिसे उस चीज़ की आवश्यकता है। बार्टर में किसी भी चीज़ का, किसी भी वस्तु का कोई मूल्य नहीं होता था, वहां तो केवल exchange, demand and supply के अकॉर्डिंग होता था। मतलब कितना कपड़ा आपको चाहिए उसके बदले कितना अनाज आपको देना होगा, ये इस बात पर निर्भर करता था कि वो व्यक्ति को कपड़ा और अनाज की कितनी कितनी रिक्वायरमेंट है। आज हम बात करते हैं एक ऐसी currency के बारे में जो किसी भी देश की बाउंड्रीज से बंधी हुई नहीं है, जिसे हम एक cryptocurrency कहते हैं, जैसे bitcoin. Bitcoin एक cryptocurrency है। ये cryptocurrency होती क्या है? ये एक digital currency होती है, सिर्फ एक एल्गोरिदम नंबर्स होते हैं। जब आप bitcoin में निवेश करते हैं या bitcoin खरीदते हैं तो आप कोई भी चीज़ currency के रूप में अपने पास में रिसीव नहीं करते। जैसे ना ही वो कागज़ के नोट होते हैं और ना ही वो कोई सिक्के होते हैं। Bitcoin तो एक cryptocurrency है, इंटरनेट की currency है। इंटरनेट के माध्यम से आपके wallet में, आपके e-wallet में जितने डिजिट्स, जितने कोड्स ट्रांसफ़र किए जाते हैं उसे cryptocurrency कहते हैं। 3 जनवरी 2009 को Satoshi Nakamoto नाम के एक व्यक्ति ने इस cryptocurrency का निर्माण किया और उस समय पर उसने इसलिए निर्माण किया था क्योंकि वो ये दिखाना चाहता था कि ज़रूरी नहीं कि किसी भी देश में विनिमय का माध्यम उस देश की currency होगी। बिना किसी देश की सरकार और कंट्रोलिंग अथॉरिटी को इन्वॉल्व किए उन्होंने एक ऐसे डिजिटल कोड का निर्माण किया जिसके माध्यम से आप चीज़ों का आदान प्रदान कर सकते हैं। Satoshi Nakamoto ने जब bitcoin बनाया तो उनके मन में एक बात थी कि एक ऐसी currency होनी चाहिए जिसको किसी भी देश की कोई भी गवर्नेंस या किसी भी देश की कोई भी एजेंसी कंट्रोल ना करे। जब bitcoin बनाया गया तो उन्होंने निर्धारित किया कि bitcoin की एक लिमिटेड मात्रा ही, लिमिटेड डिजिट्स ही बाजार में आएंगी ताकि इसकी डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंग इसके प्राइस निर्धारित हो सकें। Bitcoin का अपना कोई प्राइस नहीं होता, bitcoin का अपना कोई प्राइस नहीं होता। Bitcoin का प्राइस तो डिसाइड होता है कि उस समय मार्केट में उसकी कितनी डिमांड और कितनी सप्लाई है। Bitcoin की नंबर ऑफ कॉइन्स लिमिटेड होने की वजह से, मतलब ये एल्गोरिदम जो है लिमिटेड नंबर ऑफ यूनिट्स होने की वजह से इसके प्राइजेस डिमांड के अकॉर्डिंग लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आज बहुत सारे देश इस currency को कोई वैधानिक मान्यता नहीं देते, जबकि बहुत सारे देशों में आदान प्रदान के लिए, exchange के लिए bitcoin का इस्तेमाल किया जाता है। किसी समय पर एक bitcoin की वैल्यू छः डॉलर थी और एक समय पर वो बढ़कर 1200 यूएस डॉलर तक पहुंच गई। ये सारी चीज़ डिपेंड करती है उस समय कितने बायर bitcoin खरीदना चाहते हैं, क्योंकि bitcoin का एल्गोरिदम जो है वो एक लिमिटेड क्वांटिटी में निकलता है। साथ ही साथ एक बात को ध्यान से समझिए, bitcoin का अपना कोई मार्केट वैल्यू नहीं है, अपनी कोई मार्केट प्राइस नहीं है। जैसे जैसे डिमांड बढ़ती जाती है, सप्लाई नहीं होती, उसी रेशो में उसका प्राइस बढ़ता जाता है। और आज अगर bitcoin की बात करें तो ऑन ऑन एवरेज एक bitcoin का वैल्यू लगभग चौदह हज़ार यूएस डॉलर तक पहुंच गया है। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा सिस्टम है जहां पर आपको किसी तरह की currency को स्टोर नहीं करना, किसी भी गवर्नमेंट से उसको मॉनिटर नहीं कराना, और वहां पर पूरा प्राइस डिमांड एंड सप्लाई के अकॉर्डिंग निर्धारित होता है। और एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा, ऐसा भी हो सकता है कि bitcoin में ट्रेड करते समय, bitcoin में निवेश करते समय बहुत सारे लोग अरबपति, खरबपति, करोड़पति बन जाएं, लेकिन ये भी संभावना है कि बहुत सारे लोग अपनी सारी संपत्ति, सारी पूंजी और सारा पैसा गंवा दें। Bitcoin में एक सिस्टम होता है जिसे हम सेल परचेज के लिए माइनिंग कहते हैं। आप माइनिंग में जितने अपने बिटकॉइंस लगाते हैं उसके अकॉर्डिंग ये निर्धारित होता है कि आपके bitcoin की वैल्यू, करंट वैल्यू उस समय क्या है, और जिस व्यक्ति को भी bitcoin चाहिए वो उसको आसानी से परचेज कर लेता है।
तो फ्रेंड्स, आप एक बात को अच्छे से समझ लीजिए कि bitcoin एक ऐसी currency है जिस पर किसी भी देश का, किसी भी सरकार का, किसी भी रिजर्व बैंक का कोई कंट्रोल नहीं है। आपको यदि bitcoin में निवेश करना है तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपकी रिस्क बेयरिंग कैपेसिटी कितनी है, क्योंकि कोई भी देश जब अपनी currency निकालता है तो उस currency की एक वैल्यू होती है, एक प्रिंटेड वैल्यू होती है। फॉर एग्जाम्पल, भारत में यदि 2000 का नोट निकाला तो उसका मतलब है कि 2000 रुपये का कोई भी आदान प्रदान आप उस कागज़ के टुकड़े के माध्यम से कर सकते हैं। जबकि bitcoin में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस समय आपने bitcoin लिया उसकी वैल्यू क्या थी, आज उसकी वैल्यू क्या है और भविष्य में उसकी वैल्यू क्या होगी, करंट टाइम पर bitcoin लेते और देते समय उसकी कीमत निर्धारित होती है। एक बहुत बड़ा कारण जो मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूं कि क्यों ऐसा हो रहा है कि bitcoin के प्राइस बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, स्पेकुलेशन हो गया है bitcoin. कभी आप सुनते हैं bitcoin, आज bitcoin 2 लाख रुपए का था, फिर आपने सुना bitcoin 5 लाख का हो गया, 7 लाख का हो गया, 10 लाख का हो गया, 14 लाख रुपए तक bitcoin पहुंच गया। और कुछ लोग जो cryptocurrency से रिलेटेड इंडस्ट्री में हैं वो ये घोषणा कर रहे हैं कि 2021 तक bitcoin की वैल्यू 1 करोड़ हो जाएगी। फ्रेंड, ये एक स्पेकुलेशन है, ये एक ऐसा कुआं है जहां पर आपको अंदाज़ा नहीं है कि मेहनत करने के बाद पानी निकलेगा या नहीं निकलेगा। bitcoin की बात को समझाने के लिए क्यों ऐसा हो रहा है कि लोग बहुत तेज़ी से bitcoin की तरफ अपना रुझान दिखा रहे हैं, इसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि ब्लैक मनी, ब्लैक मनी की सारी खपत bitcoin के माध्यम से हो रही है, क्योंकि कोई भी गवर्नेंस बॉडी इसमें नहीं है, कोई भी कंट्रोलिंग बॉडी नहीं है, गवर्नमेंट का कोई प्रारूप नहीं है जिससे bitcoin को मॉनिटर किया जा सके। इसीलिए जितनी गैरकानूनी गतिविधियां हो रही हैं उसमें bitcoin का बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट है। बड़े-बड़े ट्रांजैक्शंस bitcoin की payment के माध्यम से हो रहे हैं। ब्लैक मनी, लोग ट्रांजैक्शन ब्लैक मनी में कर रहे हैं। साथ ही साथ जितने अवैध ड्रग से रिलेटेड बिजनेस, फिर अवैध हथियारों से संबंधित बिजनेस, तस्करी से संबंधित बिजनेस, आज bitcoin का दुरुपयोग हो रहा है। भारत सरकार ने इसके लिए एक बहुत ज़बरदस्त पॉलिसी बनाई है। भारत सरकार इस bitcoin से रिलेटेड सॉफ्टवेयर्स को ट्रेस कर रही है और वो कोशिश कर रही है कि आने वाले कुछ ही समय में लगभग 2000 से ज़्यादा bitcoin हर ट्रांजैक्शन वाइज, मतलब गैर कानूनी गतिविधि में जिसका प्रयोग हो रहा है, उसको वो फ्रीज करे। और जैसे ही सरकार इस ब्लैक मनी को कंट्रोल करने की नीति को इंप्लीमेंट करेगी तो आप देखिएगा bitcoin की वैल्यू जो 14-15 लाख तक हो चुकी है वो एकदम से नीचे आएगी और जिससे बहुत सारे लोगों को बहुत बड़ा नुकसान होगा, बहुत सारे लोग अरबों खरबों रुपया कमा लेंगे। यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से अपनी पूंजी को सुरक्षित कर सकते हैं, किस तरह से अपने निवेश को बेहतरीन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, bitcoin से संबंधित, cryptocurrency से संबंधित रिस्क फैक्टर को आप अच्छे से समझ लें और उसके बाद ही अपने बुद्धि, विवेक और कौशल का प्रयोग करके bitcoin में निवेश करें। हाँ, एक और महत्वपूर्ण बात, जो बहुत सारे लोगों के मन में एक डाउट है कि सर bitcoin की माइनिंग कैसे होती है, माइनिंग होती क्या है। बेसिकली bitcoin सिर्फ एक एल्गोरिदम है, ये कोई प्रिंटेड नोट नहीं है या currency नहीं है या कॉइन नहीं है जिसको आप खरीद सकें। हाँ, एक महत्वपूर्ण बात जो बहुत सारे लोग इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि bitcoin माइनिंग क्या है, ये माइनिंग सिस्टम क्या है, ये कैसे काम करता है और कैसे हम bitcoin की माइनिंग करते हैं। तो एक बात को समझिए, अगर आप किसी भी देश की currency में आपस में ट्रांजैक्शन करते हैं तो बीच में एक मीडिएटर होता है। कई बार वो बैंक होता है, कई बार फॉरेक्स सिस्टम होता है, या कई बार वो एजेंसी होती है जो आपकी currency को कन्वर्ट करती है और वो आपसे एक exchange चार्ज लेती है, मनी exchange करने का चार्ज लेती है, ट्रांजैक्शनल चार्ज लेती है, और वो ट्रांजैक्शनल चार्ज बहुत बड़ा होता है। लेकिन bitcoin क्योंकि इसको किसी भी देश की कोई गवर्नेंस बॉडी कंट्रोल नहीं करती, तो यहाँ पर भी कुछ लोग होते हैं जो अपने सुपरसोनिक कंप्यूटर्स के साथ उस एल्गोरिदम को सॉल्व करते हैं और सॉल्व करने के लिए आपकी सेल परचेज कराने के लिए वो bitcoin की माइनिंग कराते हैं। मतलब आप कितने bitcoin बेचना चाहते हैं या कितने खरीदना चाहते हैं, वो आप माइनर्स के माध्यम से, जो bitcoin माइनर हैं जिन्होंने सुपरसोनिक कंप्यूटर्स लगाए हुए हैं, उनके माध्यम से आप bitcoin की सेल परचेज करते हैं और जिसके लिए आपको एक नॉमिनल चार्ज कमीशन के रूप में माइनर्स को देना होता है। और आपकी करंट वैल्यू क्या होती है, करंट वैल्यू के अकॉर्डिंग ही आपका bitcoin सेल और परचेज होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी व्यक्ति ने एक लाख रुपए में bitcoin खरीदा था और आज उसकी मार्केट वैल्यू लगभग चौदह लाख रुपए है, आज वो माइनर के थ्रू अपने bitcoin को सेल करता है तो चौदह लाख रुपए उसको मिलेंगे एक bitcoin के। और साथ ही साथ bitcoin को ब्रेक भी किया जा सकता है। जैसे हम आ, हमारी currency को ब्रेक कर सकते हैं, दो हज़ार का नोट है, हम दो हज़ार हज़ार के नोट में ब्रेक कर सकते हैं, जबकि हज़ार का नोट अभी बंद हो गया है। पाँच पाँच सौ के नोट की बात करें तो चार नोट में हम उसको ब्रेक कर सकते हैं, तो दो हज़ार को हम ब्रेक कर सकते हैं बीस नोट में। वही बात अगर पचास की बात करें तो हम चालीस नोट में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, और अगर कॉइन्स की बात करें तो हम दो हज़ार एक एक के सिक्के में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि currency की प्रिंटेड वैल्यू क्या है। ठीक इस तरह से bitcoin को भी, क्योंकि आज उसकी वैल्यू चौदह लाख रुपए पहुंच गई है, उस bitcoin की एक वैल्यू को भी आप ब्रेक कर सकते हैं। और Satoshi Nakamoto ने जो ये bitcoin की currency को ब्रेक करने का सिस्टम बनाया, वो ये बनाया कि एक bitcoin को आप आठ तक ब्रेक कर सकते हैं। जैसे हम दस रुपए के एक नोट को अगर रुपए में हमें कन्वर्ट करना है तो दस सिक्कों में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक उस तरह से एक bitcoin को आप ब्रेक करके आठ सतोशी में ब्रेक कर सकते हैं। ये नाम उन्होंने इसलिए रखा क्योंकि वो उनका नेम है, उनका सर नेम है, उसके हिसाब से उन्होंने उसकी currency का नाम रखा सतोशी। तो bitcoin की माइनिंग की जा सकती है। हाँ, आज कुछ देशों में बिल्कुल लीगल हो चुका है, लीगल एक्टिविटी के रूप में, ट्रांजैक्शंस के रूप में, कंपनीज में सेल परचेज के रूप में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, आप यूएस में कहीं कोई मोबाइल खरीदना चाहते हैं तो आप अपने wallet से, e-wallet से bitcoin ट्रांसफ़र कर देंगे सेलर के पास और सेलर आपको मोबाइल दे देगा। ठीक उस तरह से जैसे हम पैसे से चीज़ों को exchange करते हैं, क्रेडिट कार्ड से exchange करते हैं, बैंक ट्रांजैक्शन के थ्रू exchange करते हैं। तो इस तरह से इसका प्रयोग किया जा सकता है। लेकिन आज भी बहुत सारे देशों में इसकी कोई मान्यता नहीं है, कोई भी पर्सन उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। सिर्फ लोगों का विश्वास उस currency की तरफ बढ़ता जा रहा है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते जा रहे हैं, इसीलिए आपस में ट्रांजैक्शन करने का माध्यम बन गया है। तो ये bitcoin के बारे में जानकारी थी। मुझे पूरा विश्वास है कि आपने bitcoin को समझा होगा। निवेश करते समय आप अपने बुद्धि, विवेक और कौशल का प्रयोग करें और साथ ही साथ एक अच्छे निवेशक के रूप में लाइफ में निरंतर आगे बढ़ें। फ्रेंड्स, मेरी एक बात को ध्यान से समझ लेना कि let your money work for you और you have to work for money. आप अपने पैसे को काम पर लगाएं, वरना पैसे के लिए आपको काम पर लगना पड़ेगा। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।